हेलो फ्रेंड्स, मैं कल्पना आप सभी का स्वागत करती हूँ sanya gardening चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को कुछ ऐसे प्लांट्स के नाम बताने वाली हूँ जिनके प्लांट्स को आप इस टाइम रेनी सीज़न में ख़रीद सकते हैं। और रेनी सीज़न जो होता है वो उनका ग्रोथ पीरियड होता है, उस टाइम वो बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करते हैं। तो उन प्लांट्स को हम अगर रेनी सीज़न में ख़रीदेंगे तो हमारे जो प्लांट्स हैं वो हंड्रेड परसेंट बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करेंगे और नर्सरी से लाने के बाद भी आपका जो प्लांट है वो ख़राब नहीं होगा। तो चलिए मैं आपको कुछ ऐसे ही प्लांट्स के नाम बताती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे मैं जो भी न्यू वीडियोज़ डालूँगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट नंबर पे मैं इस ब्यूटीफुल rose के बारे में बात करूँगी। rose का प्लांट जो होता है आप इस टाइम रेनी सीजन में भी इसको खरीद सकते हैं, लेकिन वैसे ये विंटर सीजन का प्लांट है, विंटर में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है, लेकिन समर में तो इसकी फ्लावरिंग अच्छी नहीं होती है। लेकिन रेनी सीजन में अगर आप इसके प्लांट्स को ख़रीदते हैं तो आपका जो प्लांट है वो सक्सेस रहेगा और उस पर फ्लावरिंग भी अच्छी होगी। ये देखिए मेरा rose का प्लांट है, ये विंटर से भी अच्छा इस टाइम रेनी सीजन में बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। तो ये देखिए, ये ऑरेंज कलर के फ्लावर्स वाला प्लांट है, ये देखिए, और ये पिंक कलर के फ्लावर्स इसमें निकलते हैं। और ये देखिए, ये येलो rose है। और भी मेरे जितने भी rose के प्लांट अभी पे बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। फर्स्ट नंबर पे है rose का प्लांट। फ्रेंड्स, सेकेंड नंबर पे arelia. arelia का भी जो रेनी सीज़न होता है ये बहुत ही अच्छा ग्रोइंग पीरियड होता है। रेनी सीज़न में arelia के प्लांट जो हैं वो बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करते हैं। arelia की जितनी भी वैरायटीज़ हैं सभी वैरायटीज़ इस टाइम बहुत ही अच्छे से ग्रो करती हैं, तो आप इस टाइम arelia के भी प्लांट को बाय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है रियो। रियो प्लांट भी, रियो प्लांट को भी आप इस टाइम बाय कर सकते हैं। ये देखिए, इस टाइम बहुत ही अच्छे इसकी ग्रोथ हो रही है और इस समय रेनी सीजन में अगर आप इसके प्लांट को बाय करेंगे तो बहुत ही जल्दी बहुत सारे इसके प्लांट आपके पास तैयार हो जाएंगे। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है लीव्स वाला, और इस समय आप इस प्लांट को भी बाय कर सकते हैं। इस समय इसकी जो ग्रोथ है वो बहुत ही अच्छी हो रही है। ये प्लांट एक से अगर आपने सिर्फ इसको एक इसको बल्ब को लगाया है तो बहुत सारे इसके प्लांट्स तैयार हो जाएंगे। तो इस समय रेनी सीजन में इसकी जो ग्रोथ है वो भी डबल हो जाती है, बहुत ही अच्छे से ये ग्रो करता है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है cortton. cortton को भी ये ग्रो करने का बहुत ही अच्छा टाइम है। आप इस टाइम cortton प्लांट को भी अगर कटिंग से भी लगा देंगे या फिर अगर आप नर्सरी से भी परचेज़ करते हैं उससे भी लगाएंगे तो भी ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा। ये देखिए, इसकी जो ग्रोथ है वो समर में बहुत ही अच्छे से होती है। अगर आपने इसको सेमी शेड में रख दिया, समर और रेनी सीज़न में इसकी बहुत ही अच्छी ग्रोथ होती है। लेकिन विंटर्स में ये प्लांट जो है थोड़ा सा ख़राब होने लगता है, इसकी जो लीव्स है वो थोड़ी सी ख़राब होने लगती हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इस टाइम रेनी सीज़न में आप इस प्लांट को बाय कर लीजिए। रेनी सीज़न के लिए ये जो प्लांट है ये सब बहुत ही अच्छा प्लांट है।
फ्रेंड्स, नेक्स्ट है ब्लीडिंग हार्ट का प्लांट। ब्लीडिंग ब्लीडिंग हार्ट का प्लांट भी जो है बहुत ही अच्छा प्लांट है रेनी सीजन के लिए, क्योंकि इस पर फ्लावरिंग जो है वो रेनी सीजन में होती है और ये प्लांट जो है वो आपका साल भर सर्वाइव करता है। बट विंटर्स में जो प्लांट है ये फ्लावरिंग नहीं करता, उसकी जो लीव्स है वो थोड़ी सी ख़राब होने लगती हैं। तो समर में भी इस पर फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा नहीं होती है, थोड़ी थोड़ी होती है, लेकिन जैसे ही रेनी सीजन स्टार्ट होता है तो इस पर बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है। तो अगर आप इस टाइम प्लांट्स को परचेज़ करने का सोच रहे हैं तो आप ब्लीडिंग हार्ट के प्लांट को परचेज़ कर सकते हैं और ये बहुत ही जल्दी देखेंगे, ये बहुत ही जल्दी ग्रो करेगा और इसमें बहुत ही खूब फ्लावर्स आने स्टार्ट हो जाएंगे। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है dracaena. dracaena के भी कोई भी वैरायटी आप इस टाइम परचेज़ कर सकते हैं। समर सीजन में तो dracaena के जो लीव्स होती हैं वो थोड़ी सी बर्न होने की चांस रहती हैं, बट रेनी सीजन में अगर आप इस प्लांट को बाय करते हैं तो इस पर बहुत ही अच्छा ग्रोथ होगा इस टाइम। और इसकी आप कोई भी वैरायटी खरीदिए, सब बहुत ही अच्छे से रेनी सीजन में ग्रो करेंगे, क्योंकि रेनी सीजन जो होता है dracaena प्लांट का ग्रोइंग पीरियड होता है। इस टाइम ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करती हैं। देखिए इस पर इस टाइम न्यू न्यू लीव्स आ रही हैं। जितनी भी dracaena की वैरायटीज़ है सभी पे देखिए न्यू न्यू लीव्स आना स्टार्ट हो गई हैं। तो ये dracaena भी आप अगर परचेज़ करना चाहते हैं तो इस प्लांट को भी आप बाय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है मॉन्स्टेरा का प्लांट। मॉन्स्टेरा के भी जितनी भी वैरायटीज़ हैं आप इस टाइम उसको बाय कर सकते हैं, क्योंकि मॉन्स्टेरा जो होता है उसका भी समर सीजन और रेनी सीजन जो होता है वो उसका ग्रोइंग पीरियड होता है। इस टाइम ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करते हैं, इनमें लीव्स न्यू न्यू आनी स्टार्ट हो जाती है। तो अगर आप इसके प्लांट को बाय भी करना चाहते हैं तो रेनी सीजन में बाय करिए, जिससे कि ये बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाएगा। अगर विंटर्स में या समर सीजन में अगर बाय करते हैं तो इसकी जो लीव्स होती हैं उनको बर्न होने का चांस रहता है, लेकिन रेनी सीजन बहुत ही अच्छा टाइम है इसको बाय करने का। इसकी जो लीव्स है वो बर्न भी नहीं होंगी और आपका प्लांट जो है वो बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाएगा। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है कोलियस का प्लांट। कोलियस के भी प्लांट को अगर आप बाय करना चाहते हो तो इस टाइम आप बाय कर सकते हैं। जब विंटर्स में हम इसको बाय करते हैं तो इसका जो प्लांट है वो थोड़ा सा महंगा मिलता है, लेकिन रेनी सीजन में इस प्लांट को अगर आप बाय करते हैं तो थोड़े से सस्ते भी मिल जाएंगे। और अगर आप इसे सेमी शेड में रख देते हैं या रेनी सीजन में बहुत ज़्यादा सनलाइट नहीं आ रही है उस तरह भी अगर आप रख देते हैं तो भी ये प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो होगा। और ये देखिए इस टाइम इसकी जो ग्रोथ है वो भी डबल हो जाती है। वैसे तो ये विंटर सीज़न में बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है, लेकिन समर में भी अगर इसको थोड़ी सी इसकी केयर की जाए तो इसके जो प्लांट्स होते हैं वो बहुत ही अच्छे से, ये देखिए कितनी जल्दी ये बुशी हो जाते हैं। इस प्लांट को लाए मुझे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है और इसकी थोड़ी छोटी सी कटिंग मैंने लगाई थी और मैंने इसको बताया भी था कि किस तरह से इसको आप बुशी बना सकते हैं। ये देखिए इस टाइम ये प्लांट कितना ज़्यादा बड़ा हो गया है। तो इस टाइम अगर आप इस प्लांट को भी परचेज़ करना चाहें तो कर सकते हैं।
फ्रेंड्स नेक्स्ट है chandni का प्लांट। chandni के भी प्लांट को आप इस टाइम बाय कर सकते हैं, वो छोटी chandni हो या फिर डबल chandni. छोटी chandni ये जो प्लांट्स है ये इस टाइम बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है। इस टाइम इसमें फ्लावरिंग बहुत ही अच्छी होती है। विंटर सीजन में इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छी नहीं होती है और जो प्लांट है उसके भी ख़राब होने का चांस रहता है। लेकिन अगर आप इसकी थोड़ी सी केयर करेंगे तो प्लांट जो है वो विंटर्स में भी अच्छे से सर्वाइव करता है। बट इसके फ्लावरिंग का टाइम और इसके ग्रोथ का जो टाइम होता है रेनी सीज़न होता है। रेनी सीज़न में ये बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है। तो आप इस प्लांट को भी अगर परचेज़ करना चाहें तो इस टाइम रेनी सीज़न में परचेज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट है आलमांडा। आलमांडा भी रेनी सीज़न का बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। ये देखिए इस पर फ्लावरिंग कितनी अच्छी होती है और ये बहुत सारे कलर्स में आपको मार्केट में देखने को मिल जाएगा। तो आपको जो भी कलर पसंद हो आप उसका प्लांट इस टाइम रेनी सीज़न में बाय कर लीजिए। रेनी सीज़न में ये प्लांट जो है ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है, इस पर फ्लावरिंग बहुत ही अच्छी होती है। ये जो प्लांट है इसको मैंने बारह इंच के पॉट में लगा रखा है और इसमें रोज़ तीन चार पाँच इस तरह से फ्लावरिंग होती रहती है। और अगर आपने इस प्लांट को नीचे ज़मीन पर लगा दिया तब तो ये और भी ज़्यादा अच्छे से ग्रो होगा और इस पर फ्लावरिंग बहुत ही अच्छी होगी। फ्रेंड्स नेक्स्ट है hibiscus. hibiscus का भी रेनी सीजन जो होता है वो बेस्ट पीरियड होता है और इस टाइम इस पर फ्लावरिंग बहुत ही अच्छी होती है। तो आप hibiscus के प्लांट को भी अगर बाय करना चाहते हैं तो इस टाइम बाय कर सकते हैं और अगर आपने इस टाइम बाय कर लिया तो आपका जो ये प्लांट है ये भी ख़राब नहीं होगा और ये सर्वाइव कर लेगा। सब जब हम समर सीज़न में या करते हैं तो उनके थोड़ा सा ख़राब होने का चांस ज़्यादा रहता है, लेकिन अगर रेनी सीज़न में आप किसी प्लांट को बाय करते हैं तो वो प्लांट जो है वो आपका अच्छे से सर्वाइव कर लेता है। तो hibiscus को भी अगर आप बाय करना चाहें तो इस टाइम आसानी से बाय कर लीजिए, जिससे कि आपका जो प्लांट है वो अच्छे से सर्वाइव भी कर जाएगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट है Caladium. Caladium भी बहुत ही खूबसूरत लीव्स वाला प्लांट है और ये प्लांट जो है ये सिर्फ समर और रेनी सीज़न में ही बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है। नहीं तो जब विंटर सीज़न स्टार्ट होता है तब इसके जो लीव्स हैं वो सभी ख़राब हो जाती हैं और इसके जो बल्ब हैं वो आपके पॉट में ही रहेंगे। जैसे ही समर सीज़न स्टार्ट होगा फिर से इस पर ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। तो ये प्लांट जो है वो इस टाइम थोड़ा सा महंगा मिलेगा, बट ये प्लांट जो है ये बहुत ही खूबसूरत लीव्स वाला प्लांट है और ये देखने में इसकी जो लीव्स है बहुत ही खूबसूरत लगती हैं और ये सारे ये बहुत सारे कलर और वैरायटीज़ में आपको नर्सरी से मिल जाएगा। तो आप इस टाइम भी इस प्लांट को बाय कर सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट है syngonium. syngoniam प्लांट को भी आप इस टाइम बाय कर सकते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है लीव्स वाला और इसके बहुत सारी वैरायटीज़ आपको मार्केट में मिलेंगी। इसकी कुछ पतली और छोटी लीव्स के भी प्लांट आते हैं और कुछ इस तरह से बड़े लीव्स के भी प्लांट होते हैं और ये बहुत सारे कलर में भी आपको नर्सरी से मिल जाएगा। तो इस टाइम अगर आप इस प्लांट को भी बाय करना चाहें तो बाय कर सकते हैं या आप इसको कटिंग से भी लगा सकते हैं। ये जो रेनी सीज़न होता है वो इस प्लांट के लिए बहुत ही अच्छा ग्रोइंग पीरियड होता है। इस टाइम ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है।
तो फ्रेंड्स, ये कुछ बहुत ही खूबसूरत प्लांट्स थे जिनको आप इस टाइम रेनी सीजन में बाय कर सकते हैं। जो रेनी सीजन का टाइम होता है ये इन प्लांट्स के लिए बहुत ही अच्छा ग्रोइंग पीरियड होता है। तो अगर आप इस टाइम इन प्लांट्स को बाय करते हैं और पॉट्स में लगाते हैं या अपने गार्डन में लगाते हैं तो ये जो प्लांट्स हैं ये ख़राब भी नहीं होंगे और अच्छे से सर्वाइव कर जाएंगे। तो रेनी सीजन में आप इन प्लांट्स को आसानी से बाय कर सकते हैं। तो मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। Thank you.